हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग पढ़ रहे हैं देखिए file handling C plus plus में। तो ऑलरेडी इसके दो वीडियोज आ चुके हैं, तो मेक श्योर कि आप वो दोनों वीडियो देखो ताकि आप इस वीडियो को अच्छी तरह से समझ सको। ओके, तो जब भी हम राइटिंग ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो उसको चलिए समझते हैं कि वो किस तरह से राइटिंग परफॉर्म की जाती है, है ना, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो होता क्या है, एक ना पुट पॉइंटर होता है। क्या होता है, एक होता है पुट पॉइंटर और एक होता है गेट पॉइंटर। तो गेट पॉइंटर की अभी हम लोग बाद में बात करेंगे, अभी बात करने वाले हैं पुट पॉइंटर के बारे में। तो होता क्या है, मान लीजिए जैसे ये हमारी फाइल है, ओके, तो जैसे ये हमारी फाइल है तो जब भी जो पुट पॉइंटर होता है वो पुट पॉइंटर क्या करेगा कि इस फाइल के शुरुआती में पॉइंट करता है, यानी कि जीरो इंडेक्स पर, इस तरह से। ओके, क्या होगा, जीरो इंडेक्स पर ये पुट पॉइंटर पॉइंट करता है और इसका नाम है पुट, तो हम पी से डिनोट कर रहे हैं पुट पॉइंटर। तो होगा क्या कि जब भी हम फाइल में राइटिंग परफॉर्म करेंगे, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर एफ आउट ऑब्जेक्ट बनाया है और एफ आउट का यूज करके जैसे मैंने लिखा हेलो इस तरह से, तो पुट पॉइंटर क्योंकि शुरू में फाइल के जीरो इंडेक्स पर पॉइंट कर रहा है तो जो ये एच होगा ये जीरो इंडेक्स पर लिखा जाएगा, यानी कि एच जो है वो एच यहाँ पर लिखा जाएगा। और जैसे ही एच लिख जाता है पुट पॉइंटर क्या करेगा, पुट पॉइंटर अगले यानी कि वन इंडेक्स को पॉइंट करने लगता है। और जब क्योंकि पुट पॉइंटर वन इंडेक्स को पॉइंट कर रहा है तो जो ई होगा वो वन इंडेक्स पर लिखा जाएगा, तो ई लिखा जाएगा इस तरह से। फिर जब एक कैरेक्टर को लिखा गया तो जो पुट पॉइंटर होगा वो आगे बढ़ जाएगा। तो जैसे जैसे एक एक कैरेक्टर को लिखा जाता है पुट पॉइंटर ग्रेजुअली एक एक करके आगे बढ़ता जाता है और इसी तरह से राइटिंग परफॉर्म होती है। तो इसका मतलब कि पुट पॉइंटर जिस भी लोकेशन को पॉइंट करता होता है, पुट पॉइंटर जिस भी लोकेशन को पॉइंट कर रहा होता है वहीं पर राइटिंग परफॉर्म होती है, है ना। मान लो हमने कई सारी चीज़ें अपने इस तरह से प्रोग्राम में लिखा है, आगे इसके बहुत सारे हमने कैरेक्टर लिखे हैं, तो पुट पॉइंटर जो होगा वो लास्ट में पॉइंट करेगा लिखने के बाद, है ना। तो मान लीजिए कि अब हमें बीच में लिखना है, यहाँ पर मान लीजिए मुझे कुछ राइटिंग परफॉर्म करनी है यहाँ पर, तो हम यहाँ पर अभी राइटिंग परफॉर्म नहीं कर सकते क्योंकि पुट पॉइंटर हमारा यहाँ लास्ट में पॉइंट कर रहा है। तो अगर मैं इस जगह पर राइटिंग परफॉर्म करना चाहता हूँ तो पहले मुझे पुट पॉइंटर को यहाँ से हटा के पुट पॉइंटर को यहाँ पर पॉइंट कराना पड़ेगा, और अगर पुट पॉइंटर यहाँ पर पॉइंट करने लगा तो हम राइटिंग यहाँ पर परफॉर्म करना चालू कर देंगे, है ना। तो इस तरह से राइटिंग परफॉर्म होती है। और पुट पॉइंटर के बारे में जो हमें बताता है जो हमारे पास फंक्शंस हैं वो हमें बता देते हैं कि पुट पॉइंटर इस समय पर कहाँ पर पॉइंट कर रहा है, वो कौन सी इंडेक्स नंबर है जहाँ पर पुट पॉइंटर पॉइंट कर रहा है, कहाँ पर राइटिंग होने वाली है, है ना। तो इसी चीज़ को समझने के लिए आज हम सीखने वाले हैं tellp and seekp function के बारे में। पी यहाँ पर पुट को डिनोट कर रहा है, तो tellp और seekp हमेशा आप जब राइटिंग परफॉर्म करेंगे तो राइटिंग परफॉर्म करते टाइम अगर आप पुट पॉइंटर की लोकेशन को जानना चाहते हैं या चेंज करना चाहते हैं तो आप इन दोनों फंक्शन का यूज करोगे। दो फंक्शन और होते हैं हमारे पास, एक होता है टेल जी और एक होता है seek जी, इसी तरह से। लेकिन ये पॉइंटर क्या करते हैं, जब हम रीडिंग परफॉर्म करते हैं तो जी यहाँ पर है गेट पॉइंटर, है ना। अभी हमने आपको बताया कि हमारे पास दो पॉइंटर होते हैं, put pointer and get pointer. तो इनके बारे में हम बाद में बात करेंगे, अभी आज इनके बारे में समझते हैं। तो हमने सीखा कि जो पॉइंट पुट पॉइंटर होता है उसी के अकॉर्डिंग राइट ऑपरेशन परफॉर्म होता है। जहां पर भी पुट पॉइंटर उसको पॉइंट करता है वहीं पर राइटिंग की जाती है, है ना। अब बात आती है कि हमें पॉइंटर की लोकेशन कैसे पता चलेगा कि पॉइंटर कहाँ पॉइंट कर रहा है। तो हमारे पास ये tellp function है जो क्या करेगा, इस पॉइंटर की लोकेशन को बताएगा, इसीलिए इसका नाम भी tellp रखा गया है। टेल मतलब बताओ, पी मतलब पुट पॉइंटर की जो लोकेशन है, है ना। तो मैं क्या करता हूँ, अच्छा ये tellp function कहाँ पर है, इस क्लास में है, तो मुझे ऑब्जेक्ट का यूज करके डॉट ऑपरेटर लगा के एक्सेस करना पड़ेगा। तो हमने लिखा टेल, इस तरह से देखिए हमें वो सजेस्ट भी कर रहा है tellp, है ना। तो ये क्या करेगा, ये इंडेक्स नंबर रिटर्न कर देगा। तो उसको मैं किसी लेट से करंट पोजीशन नाम के वेरिएबल में इस तरह से मैं रख लेता हूँ, और मैं क्या करूँगा, मैं इसको कंसोल पे प्रिंट कर दूंगा जो करंट लोकेशन है, ओके, जो करंट पोजीशन है, इस तरह से। तो क्योंकि अभी हमने राइट ऑपरेशन परफॉर्म नहीं किया तो जो पुट पॉइंटर होगा वो जीरो इंडेक्स को पास कर रहा होगा। तो जब मैं यहाँ पर प्रिंट करूँगा तो ये जीरो प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद हमने हेलो लिख दिया, तो हेलो जब हमने लिखा तो थ्री दो फाइव, फाइव कैरेक्टर लिख गए, है ना। इनकी इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होगी। तो यहाँ पर अब क्यों क्या पुट पॉइंटर इन सबको लिखने के बाद इस पांचवी लोकेशन को पॉइंट करेगा, है ना। और अगर आप चाहते हैं कि पांचवी लोकेशन को पॉइंट करेगा, उसको आप प्रिंट करना चाहते हैं, तो आप यही दोनों लाइन फिर से रिपीट कर दीजिए, फिर से आप tellp function को कॉल कर लीजिए, है ना। तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं और सबसे पहले हम लोग अपनी फाइल को ओपन करते हैं। देखिए हमारी फाइल में कुछ भी नहीं है, है ना। मैं इसको क्लोज करता हूँ, मैं अपने प्रोग्राम को रन करता हूँ। तो यहाँ पर क्या प्रिंट होने वाला है, यहाँ पर प्रिंट होने वाला है फाइव, क्योंकि वो फाइव जब कैरेक्टर को लिखेगा तो इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है, तो जीरो से फोर इंडेक्स तक वो लिखेगा हेलो को, और उसके बाद वो फाइव वाली लोकेशन को पॉइंट करने लगेगा।
है ना। तो यहाँ पर देखना जीरो और फाइव प्रिंट हो रहा है, ओके। और आप, आप फाइल में आके देख लीजिए, यहाँ पर हमारा हेलो राइटिंग परफॉर्म हो गया है। तो इस तरह से काम करता है पुट पॉइंटर और इसी तरह से राइटिंग परफॉर्म की जाती है। अब आप देखिए कि हमने यहाँ पर हेलो लिखा है, है ना, हमने हेलो लिखा है। मान लीजिए मैं यहाँ पर कुछ और लिख देता हूँ, लेट्स से, uh, मैं लिख देता हूँ दिस इज मुनि सिंह। तो क्या होगा, अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूँगा तो हमने फाइल को ओपन किया है आउट मोड में, तो जो पुराना वाला डेटा है वो क्या होगा, वो इरेज हो जाएगा और क्या लिख जाएगा, दिस इज मुनि सिंह, है ना। ये देखिए, और वो आ, पहले जीरो इंडेक्स पर था, दिस इज मुनि सिंह को राइट करने के बाद 18 इंडेक्स पर पहुंच गया हमारा जो पुट पॉइंटर है, है ना। और आप यहाँ पर फाइल में देख सकते हैं, देखिए दिस इज मुनि सिंह लिखा है। अब मान लीजिए कि मैं क्या चाहता हूँ कि फिर से मैं जो राइट ऑपरेशन परफॉर्म करूँ। देखिए अगर मैंने इसके आगे कुछ भी लिखा, अगर मैंने इसके आगे कुछ भी लिखा तो वो सिंह जो है उसके आगे ऐड होना चाहिए, है ना। क्योंकि देखिए पहली बात तो हमने फाइल को आउट मोड में लिखा है, सॉरी ओपन किया है, तो अगर मैं यहाँ पर फिर से आउट मोड में आ, कुछ ओपन करूँ, लेट्स से ए बी सी, यहाँ पर इस तरह से मैंने लिखने की कोशिश की, तो क्योंकि हमने फाइल को आउट मोड में ओपन किया है तो सारा का सारा कंटेंट डिलीट हो जाएगा और फिर से this is Muni Singh print होगा और उसके बाद कर्सर जो होगा वो 18 लोकेशन को पॉइंट करेगा, तो 18 लोकेशन से स्टार्ट होके ये वाला प्रिंट हो जाएगा, है ना। तो मैं, मैं क्या चाहता हूँ, मैं ये नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि जो हमने ए बी सी अभी लिखा, अच्छा यहाँ पर 18 प्रिंट हो रहा था, है ना, आपने देखा, ये देखिए ए बी सी यहाँ लास्ट में आ गया। मैं क्या चाहता था कि ये ए बी सी मैं शुरू में लिख दूँ यहाँ पर, तो इसको कैसे करेंगे आप समझिए। तो हमें क्या करना है कि जब ये वाला राइटिंग ऑपरेशन हो जाएगा तो हमारा जो कर्षण है, मतलब पुट पॉइंटर है, वो एटीन्थ लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। तो मैं क्या चाहता हूँ कि अगर एटीन्थ लोकेशन को पॉइंट कर रहा है तो सिंपल सी बात है, ये वाला जब आ, लिखा जाएगा तो वो एटीन्थ लोकेशन से स्टार्ट होगा। लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि मैं एबीसी को पहले लगा दूँ, सबसे पहले जीरो इंडेक्स से राइटिंग करूँ, तो उसके लिए मुझे कर्षण को एट, जो कर्षण है, पुट पॉइंटर है, उसको 18 इंडेक्स से जीरो इंडेक्स पे लाना पड़ेगा। और लाने के लिए हम लोग यूज करेंगे seek पी फंक्शन को। तो हम लोग लिखेंगे F out dot seek P इस तरह से, और इसमें हम लोग इंडेक्स नंबर पास कर देंगे जीरो। तो ये क्या करेगा, जीरो सेट कर देगा। और अगर जीरो सेट कर दिया, आप इसको एक बार tellp function को फिर से कॉल कर लो तो ये बता देगा, है ना। और आप देखो फिर से मैं कॉल कर ले रहा हूँ, तो पहले यहाँ से क्या होगा, 18 प्रिंट होगा, 0 18, फिर ये 0 पर चला जाएगा तो फिर से यहाँ पर 0 प्रिंट होगा। फिर ए बी सी ये 4 करेक्टर को लिखेगा तो यहाँ पर 4 प्रिंट होगा, तो 0 18 0 4 इस तरह से काम होगा। देखिए 0 18 0 4 प्रिंट है और अपनी फाइल को हम लोग देखते हैं तो पहले तो यहाँ पर आप समझिए क्या हो रहा है। मैं इसको बंद करता हूँ और इसको मैं ओपन करता हूँ। तो पहले प्रिंट हुआ होगा दिस इज मुनि सिंह, और ये प्रिंट होने के बाद हमारा जो पुट पॉइंटर है वो 18 लोकेशन को पॉइंट कर रहा होगा। फिर जब हमने 0 को सेट कर दिया तो कर्सर हमारा यहाँ 0 आ गया होगा, पुट पॉइंटर इस 0 लोकेशन को पॉइंट करने लगा होगा। और अगर पुट पॉइंटर 0 लोकेशन को पॉइंट करने लगा होगा तो जो भी राइटिंग होगी वो 0 लोकेशन से होगी। तो यहाँ से स्पेस ए बी सी वो यहाँ पर प्रिंट किया, तो दिस की जगह पर उसने स्पेस ए बी सी लिख दिया, है ना। तो ध्यान रखना, जब आप seek फंक्शन का यूज करके अगर आपने पुट पॉइंटर को पीछे बैक कर दिया तो जो राइटिंग होता है वो ओवर राइट हो जाता है। ऐसा नहीं है कि अगर जीरो इंडेक्स से ए, स्पेस ए बी सी लिखा गया तो जो दिस था वो दिस आगे शिफ्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है, शिफ्टिंग नहीं होती है, है ना। बल्कि जो यहाँ पर हाईलाइटेड एरिया में दिस लिखा था, क्योंकि हमने कर्षण, अ, पुट पॉइंटर की लोकेशन को चेंज करके जीरो कर दिया, तो दिस के ऊपर space A B C overwrite हो गया, है ना। तो आपको ये समझ में आया कि मतलब कि क्या ये किस तरह से हम seek पी और tellp function को यूज करते हैं। अच्छा आप बताइए, मान लीजिए कि, अ, हमने यहाँ पर क्या किया, seek पी फंक्शन का यूज करके डायरेक्ट जीरो में सेट कर दिया, है ना। मान लीजिए कि जो हमारे पास ये रिकॉर्ड है, अभी जो हमारा seek पी फंक्शन होता दिस इज मुनि लिखने के बाद वो यहाँ पर होता। मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि मैं, अ, शुरू से नहीं यहाँ से राइटिंग परफॉर्म करूँ, इस, इस टाइम पर यहाँ से राइटिंग परफॉर्म करूँ, तो क्या मुझे करना पड़ेगा, है ना। अगर मुझे जीरो पर जाना तो मैंने जीरो पास कर दिया। तो अगर, अगर मुझे यहाँ पर राइटिंग परफॉर्म करनी है तो क्या मैं इंडेक्स नंबर काउंट करके ऐसे पास करूँगा क्या? नहीं, ऐसे मैं पास नहीं करूँगा। तो मैं देखूँगा कि कर्षण की जो करंट पोजीशन है, कर्षण की करंट पोजीशन से दो पीछे आना है मुझको, है ना। तो यहाँ पर आप जीरो ना लिखें। seek पी फंक्शन के लिए हमें और कई सारे कांस्टेंट प्रोवाइड किए गए हैं। वो कांस्टेंट क्या हैं? I O S, I O S underscore base double colon, current C U R, इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं करेंट, और हमने लिख दिया टू। तो जब हमने लिखा, आ, यहाँ पर ये जो टू है ये पहले पास किया जाता है, तो हमने क्या किया कि जो करंट पोजीशन है, कर्षण की जो करंट पोजीशन है उससे टू आगे चले जाओ, है ना। अगर यहाँ पर प्लस में लिखेंगे और इस तरह से आप मेंशन करेंगे तो ये आगे माना जाएगा, आपको पीछे आना है तो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ माइनस, है ना। तो अगर आपको आगे जाना है तो प्लस लगाएंगे, अगर पीछे आना है तो माइनस लगाएंगे। अब अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूँगा तो यहाँ पर आप देखिए ये सारी चीज़ें प्रिंट हो रही हैं, है ना। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, आप समझ सकते हैं क्यों प्रिंट हो रहा है। फिलहाल मैं अपनी फाइल को ओपन करता हूँ, है ना। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पहले क्या लिखा रहा होगा, पहले लिखा रहा होगा दिस इज मुनि सिंह। और जब हमने जब हमने अपनी फाइल को जो कर्षण है एच के आगे रहा होगा, फिर हमने जब दो पीछे कर दिया तो वो जी के पीछे आ गया होगा, और जी के पीछे आने के बाद जब वो स्पेस ए बी सी लिखेगा तो ये जी एच हट जाएगा। ये देखिए स्पेस ए बी सी, तो स्पेस और ए की जगह पर जी एच था, है ना। तो इस तरह से आई होप कि आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे, है ना। तो यहाँ पर आपको जो कांस्टेंट प्रोवाइड किए गए हैं, आपको और भी कई सारे प्रोवाइड किए गए हैं। एक होता है I O S underscore base double colon, आप यहाँ पर लिख दीजिए क्या, आ, मैं यहाँ पर कर लेता हूँ, तो इसको करंट हटा के मैं इसको ऐसे करता हूँ। तो ये देखिए आप, करंट होता है, बिगिनिंग होता है, इंड होता है, करंट बिगिनिंग इंड, और यहाँ पर होता है बी ई जी बिगिनिंग, और एक होता है I O S underscore base double colon E N D. तो इस तरह से तीन होते हैं, है ना। तो आप करंट पोजीशन से आगे या पीछे जा सकते हैं। पीछे जाने के लिए आपको माइनस लगाना है, प्लस जाने, आगे जाने के लिए प्लस लगाना है। इसी तरह अगर आपको मान लीजिए यहाँ पर ये बी होगा, बी बिगिनिंग, अगर आपको जीरो इंडेक्स पर जाना है तो डायरेक्ट आप ये लिख दीजिए, है ना, या तो आप इसके जगह पर जीरो मेंशन कर दो। अगर आप जीरो मेंशन नहीं करना चाहते तो आप क्या करिए, इसको हटाइए और यहाँ पर करंट की जगह पर क्या लिख दीजिए, बिगिनिंग लिख दीजिए, तो आप जीरो इंडेक्स पर पहुंच जाओगे, है ना। और मान लो आपको बिगिनिंग से दो आगे जाना है तो क्या लिखोगे, टू कामा बिगिनिंग, इस तरह से, तो बिगिनिंग से दो आगे पहुंच जाओगे, है ना। आपको सबसे लास्ट में जाना है तो आप ये वाला यूज कर लीजिए कर्षण। अगर आप कहीं मिडिल में हैं तो आपको ये वाला लास्ट में पहुंचा देगा।
है ना। तो इस तरह से देखिए काम करते हैं और इस तरह से हम लोग यूज करते हैं tellp और seekp function का। तो tellp function जो पुट पॉइंटर होता है उसकी लोकेशन को बताता है, seekp function हम पुट पॉइंटर की लोकेशन को सेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। हम डायरेक्ट इस seekp function में कांस्टेंट को भी पास कर सकते हैं, इंडेक्स नंबर, और अगर इंडेक्स नहीं पता है तो जहां पर करंट पॉइंटर है, अगर हमको शुरू में भेजना है तो हम इस वाले बिगनिंग का यूज कर सकते हैं, एंड में भेजना है तो हम लोग एंड का यूज कर सकते हैं। मान लीजिए शुरू के मुझे पांचवें स्थान पर भेजना है तो मैं लिखूंगा बिगनिंग, यहाँ पर लिखूंगा बिगनिंग, बिगिनिंग लिखूंगा, और बिगिनिंग लिखने पर हमारा कर्सर शुरू में आ जाएगा, तो मैं लिखूंगा फाइव कामा बिगिनिंग, तो बिगिनिंग से फाइव आगे चला जाएगा, है ना। इस तरह से ये सारी चीज़ें काम करती हैं। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अब अगले वीडियो से हम लोग रीडिंग वाला काम करेंगे और उसके बाद रीडिंग वाला काम करने के बाद हम लोग टेल जी और सीक जी फंक्शन के बारे में भी सीखेंगे। So thank you so much, bye bye.